पिछले साल शाहरुख खान, सनी देओल इन लोगों की मूवीज जब हिट हुई तब एक चीज तो क्लियर हो गई कि ऐसा नहीं है कि लोगों ने बड़े सितारों की मूवीज को देखना बंद कर दिया है, लेकिन सबके बीच में भी एक जॉनर ऐसा है जिसमें कि लोग एक कहानी को देखना ज्यादा पसंद करते हैं। और जब हम ऐसी मूवीज की बात करते हैं तब कश्मीर फाइल्स, कांतारा, पुष्पा, ये कुछ ऐसी मूवीज थी जिनमें जो एक्टर्स थे उनसे बड़ी कहानियां हो गई। उरी को भी हम लोग उसी श्रेणी में डाल सकते हैं, कहीं ना कहीं केरला स्टोरी भी उसी श्रेणी में आती है। अब ऐसे में एक नई मूवी का ट्रेलर रिलीज हुआ Yami Gautam की, जिसका कि नाम है article 370। ये article 370 शब्द सुनते ही मैं जानता हूं आपके भी कान खड़े हो गए होंगे और आप भी समझ गए होंगे कि ये मूवी किस बारे में होने वाली है। अब ऐसे में जब लोगों को पता हो कि भाई मूवी आखिर किस बारे में होने वाली है, तब तो कहानी को कहना और भी ज्यादा कठिन हो जाता है। जैसे कश्मीर फाइल्स थी, सबको पता था कि वहां क्या हुआ है, बस लोगों को तरीके से बताना था कि वहां एक्चुअली में क्या हुआ है। और कुछ ऐसा ही यहां पर मेकर्स ने article 370 के साथ बताने की कोशिश करी है। और इस बार मूवी का पूरा का पूरा दारोमदार आ गया है Yami Gautam के कंधों पर, और साथ में उनके दिखाई देंगी प्रियामणि, जो कि इससे पहले शाहरुख खान के साथ जवान में एक अहम किरदार निभाते हुए दिखाई दी। लेकिन Yami Gautam का काम उरी का मुझे याद है, और उरी में उन्होंने जिस तरह का किरदार निभाया था वो वाकई में काफी ज्यादा स्ट्रांग था। और अब एक बार फिर से article 370 में जबकि पूरी की पूरी मूवी का दारोमदार ही उनके कंधों पर है, तब उनका एक अलग ही तरह का अभिनय निकलकर या एक्टिंग निकलकर सामने आई है। अभी कुछ समय पहले उनकी एक मूवी आई थी थर्सडे करके, उस मूवी में भी उनका अभिनय काफी ज्यादा शानदार था। लेकिन ये मूवी जनमानस के केंद्र में घुसी हुई है। Yami Gautam के अपकमिंग फिल्म article 370 का ट्रेलर आज दोपहर में रिलीज हो गया है और जो वाकई में काफी ज्यादा दमदार नजर आ रहा है। देश के सबसे खूबसूरत हिस्से कश्मीर से जुड़ी धारा 370 के एक बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग मुद्दे के ऊपर बनी ये मूवी, मतलब इसका ट्रेलर देखकर आपको यही फील होगा कि यार क्या बनाया है, बहुत शानदार। इस फिल्म को आदित्य सुहास जामले ने डायरेक्ट किया है और लीड रोल में है Yami Gautam. एक्ट्रेस अब इस फिल्म से बड़े पर्दे पर धमाल मचाने की तैयारी कर चुकी है। फिल्म article 370 को शेयर करते हुए यामी ने लिखा कि पूरा का पूरा कश्मीर भारत देश का हिस्सा था, है और रहेगा। ट्रेलर में यामी एक एनआईए ऑफिसर की भूमिका में दिख रही हैं, जिन्हें कश्मीर में article 370 के बाद शांति बहाल करने के साथ साथ आतंकवादियों के मिशन को फेल करने की जिम्मेदारी भी दी गई है। और साथ ही साथ जब article 370 को इम्प्लाई किया जाना है तो उसकी तैयारी कैसे क्या होनी है वो भी पूरी इनके अंडर में। फिल्म के ट्रेलर में टीवी सीरियल रामायण में राम बने अरुण गोविल यहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के किरदार में नजर आ रहे हैं। वे कहते दिख रहे हैं कि हम धारा 370 लाएंगे। 2 मिनट 43 सेकंड के ट्रेलर में Yami Gautam भारत के लिए पाकिस्तान से लड़ती नजर आ रही है। वीडियो में आपको साफ दिखने को मिलेगा कि धारा 370 हटाने के लिए किन किन बिंदुओं पर और किन किन चुनौतियों से गुजरना पड़ा था। वहीं आतंकवाद कैसे पनप रहा था घाटी में और कैसे कुछ लोग इसको लगातार बढ़ावा दे रहे थे, ये भी ट्रेलर में दिखाया गया है।
हालांकि सबसे बड़ी बात यह है कि कुछ आतंकवादियों का नाम लेकर किस तरीके से लोगों को बरगलाया गया, ये देखना काफी ज्यादा मतलब ट्रॉमेटाइजिंग था। दरअसल आतंकी बुरहान से लेकर पुलवामा अटैक जैसे कई सारे मुद्दों की बात आपको एक बार फिर से इस मूवी में देखने के लिए मिलेगी। ट्रेलर की शुरुआत कश्मीर घाटी के नजारे से होती है। Yami Gautam की झलक के साथ बैकग्राउंड में आवाज आती है, Kashmir is a lost case. जब तक ये स्पेशल स्टेटस है जो कि धारा 370 हटने के पहले था, यहां कहा जाता है जब तक वो स्टेटस है हम उनको हाथ भी नहीं लगा सकते। इसके बाद स्क्रीन पर प्रियामणि नजर आती हैं और उनके सामने यामी कहती दिख रही हैं कि वो हमें article 370 को हाथ तक नहीं लगाने देंगे। इसके बाद हाथ में बंदूक लिए गुंडागर्दी के लिए तैयार कुछ लड़के नजर आ रहे हैं और एक शख्स कहता है ये आवाजी खून की बाजी है और हर घर से निकलेगा बुरहान, तुम कितने बुरहान मारोगे। इसी के साथ एक धमाका होता है। इसके बाद स्क्रीन पर अरुण गोविल दिखते हैं, जिनके बारे में कहा जा रहा है कि वो पीएम के किरदार में है। वो कहते हैं कि इस कश्मीर ने बहुत यातना झेली है और हम इसे इस हाल में नहीं छोड़ेंगे। यामी ने इस फिल्म में भारत के इतिहास का साहसिक चैप्टर बताया है। उन्होंने कहा कि उन्हें उम्मीद है कि दर्शक इस फिल्म को पसंद जरूर करेंगे और उनके काम को भी सराहेंगे। इस फिल्म से उन्हें एक ऐसी भूमिका में उतरने का मौका मिला जो उन्होंने पहले कभी नहीं किया। इस फिल्म में यामी के अलावा राज जुत्सी, सुमित कौल, राज अर्जुन, असित गोपीनाथ रेड्डीज, अश्विनी कुमार और इरावती हर्षे मायादेव जैसे कलाकार हैं। article 370 का निर्माण ज्योति देशपांडे, Aditya Dhar और लोकेश धर ने किया है और ये फिल्म 23 फरवरी को सिनेमाघरों में रिलीज होने के लिए पूरी तरह से तैयार है। ट्रेलर देखने के बाद Yami Gautam की एक्टिंग की तारीफ जितनी करो उतनी कम है। डायरेक्टर आदित्य सुहास जामले की ये फिल्म 23 फरवरी को रिलीज होने जा रही है। ट्रेलर सामने आने के बाद फिल्म के लिए लोगों के अंदर क्यूरियोसिटी अपने आप में बढ़ चुकी है। ट्रेलर को जियो स्टूडियोज ने अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर शेयर भी किया है। फिल्म में Yami Gautam के अलावा प्रियामणि बहुत अहम किरदार में नजर आएंगी। यामी इंडियन स्पाई ऑफिसर के रोल में है और इससे पहले उन्होंने 2023 में ओ my God 2 में एक लॉयर की भूमिका में देखा गया था और उसमें भी उन्होंने काफी अच्छा काम किया था। लेकिन इस मूवी की यूएसपी, जो ट्रेलर की यूएसपी मुझको समझ में आई, वो रहा अमित शाह का डायलॉग। मतलब जो उन्होंने पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर को लेकर दिया था, वो डायलॉग पूरा का पूरा इस मूवी में यूज किया गया है और वो देखना वाकई में काफी ज्यादा शानदार है। तो काफी सारे रियल लाइफ इंसिडेंट्स को जोड़कर ये मूवी बनाई गई है। और देखिए, ये मूवी वाकई में ऐसी है जो कि आपकी चेतना को हिलाने का जरूर काम करेगी। तो कमेंट में जाके बताइए आपको इसका ट्रेलर कैसा लगा और क्या आप इस मूवी को देखने के लिए एक्साइटेड हैं। मेरे सुनिए फिलहाल उतना ही। जय हिंद, जय भारत।